दोस्तों, UGC-NET का एग्जाम जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है वैसे ही कई ज्यादा टर्म्स अब इसमें इंक्लूड होते जा रहे हैं और ज्यादा डीपर कंसेप्ट्स आप सबने नोटिस किया होगा इंक्लूड होते चले जा रहे हैं, जिससे हमारा UGC-NET का पेपर और ज्यादा डिटेल्ड और ज्यादा इंफॉर्मेशन वाला और ज्यादा डीप और डिफिकल्ट होता चला जा रहा है। तो आज हम phishing की बात करेंगे। phishing जो बहुत पहले से आईसीटी का जो सेक्शन है UGC-NET पेपर वन में उसमें आ रहा है, लेकिन अब phishing के साथ और भी काफी सारे इसके सब वेरिएंट्स, इसके टाइप्स भी पूछे जा रहे हैं, जिसकी आज हम लोग पूरी बात करने वाले हैं। कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा कंटेंट पढ़ने वाले हैं। तो phishing आप सबको पता है, जिसमें कि डेटा को चोरी करने की कोशिश की जाती है, खासकर आपके आईडी पासवर्ड्स जो होते हैं, एक हैकर एक गलत तरीके से, एक झूठे तरीके से डेटा चोरी करने की कोशिश करता है। लेकिन इसके अलावा और ज्यादा टर्म्स भी इंक्लूड हो गए हैं, जैसे विशिंग, इसके अलावा Smishing, Pharming, इन सबको भी आज हम देखने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं आखिर phishing क्या होता है। Phishing जैसा कि नाम से ही आपको समझ में आ रहा है कि मछली पकड़ना, तो इसी तरीके से जो हैकर्स होते हैं वो कोई ना कोई लूपहोल ढूंढते हैं जिससे जो सीधे साधे यूजर्स हैं जो कंप्यूटर और इंटरनेट यूज कर रहे हैं वो उनके झांसे में आ जाएं और गलती से वो अपनी जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है, सेंसिटिव इंफॉर्मेशन मतलब जो उनके आईडी पासवर्ड्स हैं बैंक वगैरह के, आ, उनको हासिल कर ले हैकर, ऐसी कुछ चीजें करता है, गलत और इलीगल चीजें करता है, और इस प्रक्रिया को phishing कहते हैं। ठीक है, तो ये बहुत तरीकों से किया जा सकता है और आइए देख लेते हैं कौन-कौन से तरीके हैं जिससे कि phishing हो सकती है। इससे आपको पर्सनल इंफॉर्मेशन भी रहेगी ताकि आप सतर्क रहें और ऐसी कोई गलती करके अपने आईडी पासवर्ड किसी को ना दें, और एग्जाम के दृष्टिकोण से भी ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। तो यहाँ पे टाइप्स ऑफ phishing की बात करते हैं। सबसे पहला टाइप है जो कॉमन टाइप, जो बहुत सालों से आ रहा है, और वो कहलाता है केबल phishing, या इसको हम कह सकते हैं ईमेल phishing. यानी ईमेल के जरिए, है ना जी, ईमेल कभी-कभी आपको एक फेक आता है, बैंक की तरफ से हो सकता है, कोई शॉपिंग वेबसाइट की तरफ से हो सकता है कि भाई आपका जो क्रेडिट कार्ड है उसको बैन किया जा रहा है, या आपके शॉपिंग की मान लीजिए कोई फेक वेबसाइट है जो डिस्काउंट का कोई ईमेल दे सकती है कि जल्दी इस बटन को क्लिक करो और अपना आईडी पासवर्ड डाल के अपनी शॉपिंग कर लो, या बैंक दे सकता है कि आपका क्रेडिट कार्ड बैन होने वाला है, अपना आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लो। तो कभी भी ध्यान दीजिएगा, जब भी किसी ईमेल के माध्यम से आपके आईडी पासवर्ड या सेंसिटिव जानकारी को चुराने की कोशिश की जाती है तो इसको हम ईमेल phishing या केबल phishing भी कह सकते हैं। जानकारी को चुराने के और भी कई दूसरे माध्यम होते हैं और उनके ही बेसिस पे इसके दूसरे टाइप्स भी हैं। जैसे अगला टाइप हमारा आता है Smishing.
Smishing ये आपने पहली बार सुना होगा, जिन्होंने phishing सुना सुना है, मेरे से पहले से पढ़ाई कर रहे हैं। Phishing बहुत कॉमन टर्म है, ईमेल के द्वारा, एक फेक ईमेल के द्वारा किसी के क्रेडेंशियल्स लेने की कोशिश करना। लेकिन यहाँ अगर हम लोग बात करें Smishing की या विशिंग की, तो ये जो काम है, काम यहाँ पे सेम है कि किसी की क्रेडेंशियल्स या सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को चोरी करने की कोशिश हो रही है, लेकिन यहाँ पे माध्यम बदल गया है, यहाँ पे टेलीफोन माध्यम हो गया है, अब यहाँ ईमेल माध्यम नहीं है। यानी टेलीफोन के माध्यम से, यानी कि जो आपके एसएमएस आते हैं, जो आपके टेलीफोन कॉल्स आते हैं, उसमें कुछ फेक लोग होते हैं जो एक लेजिटिमेट या जेन्युइन एंटिटी या इंस्टीट्यूशन के रूप में फोन करते हैं या एसएमएस करते हैं और आपकी सेंसिटिव जानकारी को लेने की कोशिश करते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि अमेज़न सेल के बहुत सारे फेक एसएमएस वायरल होते हैं, उसमें लोग क्लिक करते हैं और अपना आईडी पासवर्ड या सेंसिटिव इंफॉर्मेशन दे बैठते हैं। उसी तरीके से काफी बार बहुत सारे फेक कॉल्स भी आते हैं, अमेज़न के फेक ऑफर्स आते हैं, या फिर आपके बैंक जो आपका होता है उससे कोई फेक कॉल करता है ताकि आप उनकी बात माने और उन्हें अपना ओटीपी या जो भी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है वो प्रोवाइड कर दें। तो यहाँ पे Smishing और विशिंग सेम वही चीज है, आपके सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को चोरी करने की कोशिश की जाती है, आ, कोई बहरूपिया बन करके और जेन्युइन एंटिटी का रूप धारण करके आपसे वो निकलवाने की कोशिश करता है, लेकिन यहाँ माध्यम जो है हमारा टेलीफोन होगा, एसएमएस या कॉल्स। और फाइनली आता है फार्मिंग। फार्मिंग भी एक सब वेरिएंट है phishing का ही, सेम यही चीज इसमें भी होती है कि आपसे आपका डेटा लेने की कोशिश होती है, सेंसिटिव डेटा लेने की कोशिश होती है, लेकिन यहाँ पे जो माध्यम है वो एक फेक वेबसाइट है जिसको नाम यहाँ पे दिया गया है स्पूफ्ड वेबसाइट। स्पूफ्ड का मतलब होता है एक ऐसी फेक वेबसाइट जिसको यूजर ना डिटेक्ट कर पाए और यूजर बुद्धू बन जाए। स्पूफ का मतलब होता है किसी को बुद्धू बनाना, कोई उस चीज को ना पहचान पाए कि वो नकली है, इसको हम स्पूफिंग करना कहते हैं। तो स्पूफ्ड वेबसाइट का मतलब है कि एक ऐसी वेबसाइट आपके सामने खुली है जो आपको एग्जैक्टली जेन्युइन वेबसाइट जैसा लग रहा है, और जब हम उसमें लॉगिन करने जाते हैं, जैसे ही हम अपना आईडी पासवर्ड डालते हैं और उस पर लॉगिन का बटन दबाते हैं, क्योंकि वो वेबसाइट नकली है और जो हैकर है वो उस वेबसाइट को चला रहा है, ऑपरेट कर रहा है, तो तुरंत वो आईडी पासवर्ड उसके पास पहुँच जाता है। तो ये तीन काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं और आने वाले UGC-NET के पेपर में इनसे डेफिनेटली क्वेश्चंस बनने वाले हैं। I hope आपको समझ में आ गए। तीन सब वेरिएंट्स होते हैं phishing के। पहला है ईमेल phishing, यानी कि ईमेल के थ्रू किसी के आईडी पासवर्ड को लेने की कोशिश करना। फिर है Smishing या विशिंग, यानी कि टेलीफोन के थ्रू, एसएमएस या फेक कॉल्स के थ्रू किसी के आईडी पासवर्ड को लेने की कोशिश करना। और फाइनली आता है फार्मिंग, यानी कि एक नकली वेबसाइट बना करके किसी के आईडी पासवर्ड या सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को चोरी करने की कोशिश करना। सो गाइस, I hope आप लोगों को लेक्चर अच्छा लगा होगा। क्या रिव्यूज हैं आपके इस प्रकार के शॉर्ट वीडियोस के बारे में जिसमें कम से कम समय में हम लोग ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन की बात कर लेते हैं, मुझे कमेंट में जरूर बताना। आज के लिए इतना ही है, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।